तो देखिए, बंसल न्यूज के कैमरे के जरिए ताजा तस्वीरें आपने देखी और आपने देखा होगा पीछे कि अभी भी धुआं लगातार फैक्ट्री के अंदर से निकल रहा है। लेकिन अब इतने बड़े दर्दनाक हादसे के बाद वो सवाल हैं जो फिर से उठने लगे हैं, वो सवाल जिसका जवाब आज हर कोई चाहता है और खास तौर पर वो पीड़ित परिजन, वो पीड़ित लोग जिनके अपने या तो इस मलबे के अंदर दबे हैं या तो अस्पताल में भर्ती हैं। बस्ती के पास पटाखों की फैक्ट्री की अनुमति क्यों दी गई, ये सबसे बड़ा सवाल है। रिहायशी इलाकों में क्यों आखिर फैक्ट्री चल रही थी? ब्लैक लिस्टेड थी कंपनी, लेकिन उसके बावजूद कैसे इसे संचालित किया जा रहा था? प्रशासन की तरफ से निगरानी की क्या व्यवस्था थी और फैक्ट्री में काम करने वाले वो मजदूर क्या पूरी तरह से ट्रेंड थे, क्या प्रशिक्षण उन्हें प्राप्त था? अगर कोई बड़ा हादसा हुआ तो उसके लिए क्यों आखिर किसी तरह की व्यवस्था नहीं थी? घर में आग फैलने की वजह घर में रखा बारूद था, लेकिन ये आया कहां से, ये भी एक बड़ा सवाल है। तो देखिए, कुछ बड़े सवाल जो ये हादसा अपने पीछे छोड़कर गया है और अब इन हादसों के सवाल, ये जो उनके जवाब तलाशने की कोशिश लगातार की जा रही है। सीधे रुख करते हैं, हरदा ही आपको लिए चलते हैं। ग्राउंड ZERO पर इस वक्त बंसल न्यूज की टीम मौजूद है। सूरज शर्मा जो लगातार कल से ही यहां से पल पल का अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। सूरज का एक बार फिर से रुख करते हैं। सूरज, कई सवाल हैं जिनके जवाब टटोलने बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन आपकी रिपोर्ट इस वक्त हमने देखी, कल से ही प्रयास किया जा रहा है आग पर काबू पाने का, लेकिन फिर भी हम देख रहे हैं कि विस्फोट इतना तेज था कि अभी भी वहां से धुआं लगातार उठ रहा है और अभी भी कई कई जगह पर छोटी सी आग भी जल रही है, छुटमुट ब्लास्ट भी वहां पर लगातार हो रहे हैं। फिलहाल आपके पास क्या ताजा अपडेट है रेस्क्यू ऑपरेशन को लेकर और तमाम तस्वीरें हम तक पहुंचाइए।
देखिए, बिल्कुल रेस्क्यू ऑपरेशन तो जारी है, लेकिन अभी भी जांच उसकी होनी चाहिए कि आखिर सबका जिम्मेदार कौन है। जब फैक्ट्री को एक बार सील कर दिया था तो आखिर किस अधिकारी के कहने पर वापस उन्हें स्टे दिया गया, उसने फिर से फैक्ट्री खोली। यही नहीं, फैक्ट्री खोलने के साथ ही विस्तार भी किया गया है। यानी पहले एक छोटी फैक्ट्री हुआ करती थी, लेकिन उसके बाद में और टीन सेट बनाकर उसका कार्यक्रम जो है बढ़ाया गया, यानी कह सकते हैं कि उसका विस्तार किया गया। लगातार शिकायतों के चलते फैक्ट्री को एक बार सील कर दिया गया था, लेकिन किन कारणों से फैक्ट्री को दोबारा खोलने की अनुमति दी गई, इसके पीछे कौन जिम्मेदार है, कौन से अधिकारी जिम्मेदार हैं, उनको किन नेताओं का संरक्षण प्राप्त है, तमाम जो गुत्थियां हैं वो सुलझना बाकी है जया, और उसके बाद ही ये तय होगा कि इतने बड़े हादसे के पीछे आखिर जिम्मेदार कौन है। फैक्ट्री को सील कर दिया गया, उसके बावजूद कैसे उसको स्टे मिला गया, किन कारणों पर मिला, किसके कहने पर मिला, ये बहुत सारे सवाल हैं जो लगातार अभी आसपास घूम रहे हैं। लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन अपनी स्थिति में जारी है और हम देख रहे हैं अभी भी बहुत कुछ ठीक नहीं हुआ है। मैं अपने सहयोगी से कहूं, कुछ देर पहले अभी यहाँ भी धमाके हो रहे थे, जहां पर आप देखिए थोड़ा बहुत धुआं उठता नजर आ रहा है। यहाँ पर सुतली बम अभी भी फूटते हुए नजर आ रहे थे।
जो स्थानीय निवासियों से हमारी बात हुई, आसपास के लोगों से बात हुई, उनका कहना है कि 10 से 12 टन यहाँ पर बारूद था, क्योंकि बड़ी मात्रा में लाखों की संख्या में पटाखे बनते थे और खासतौर से सुतली बम ही यहाँ पर बनाया जाता था, जिसमें ज्यादा बारूद की आवश्यकता होती है। और जो कारीगर काम करते थे, जो मजदूर काम करते थे, उनकी सुरक्षा का कोई भी ध्यान नहीं रखा गया। जिस प्रकार से हमने अस्पताल में भर्ती मजदूरों से बात की थी, उनका कहना था कि वो साधारण तौर पर जाते थे और उन्हें छोटी-छोटी पुड़िया में बारूद दिया जाता था, जिसमें सुतली बम वो लपेटकर बम बनाया करते थे। तो ना ही उनके पास कोई मास्क हुआ करता था, ना ही कोई हैंड ग्लव्स हुआ करते थे। और जब पूछा गया कि यदि आग लगेगी तो कै-, कैसे सुरक्षा के उपाय थे आपके पास, तो वो भी उनके पास नहीं थे। सिर्फ टंकियों में पानी भरा हुआ था, ना कि कोई डिजिटली चारों तरफ कोई वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया था, ना ही खासतौर से हम देखते हैं जब फटाखा फैक्ट्री है, कोई भी ऐसी फैक्ट्री की अनुमति मिलती है तो सबसे पहले वहां पर फायर के एनओसी होना चाहिए कि यदि इतनी मात्रा में बारूद है तो कैसे आप वाटर सप्लाई के जरिए आग बुझाने को लेकर आपके पास षड्यंत्र है, कैसे मशीन वहां पर लगाई गई है। लेकिन ऐसे किसी भी प्रकार का कोई मानक नहीं था। यानी कह सकते हैं कि सिर्फ अनदेखी की जा रही थी, लापरवाही की जा रही थी और उसी अनदेखी और लापरवाही का नतीजा है कि सैकड़ों लोग।
और देखिए, सबसे बड़ा सवाल सूरज ये है कि आखिर ये आग लगी कैसे, कैसे एक चिंगारी भड़की जिसने पूरे हरदा शहर को या आधे।